चलिए आज हमें स्टॉट करते हैं temps में present tense का guarantee second present continuous चिंज present होता है वर्थमान समय और continuous होता है जारी रहना या लगता है कहने का मतलब bhai है इस प्रकार के tense में हमारा जो कार रहता है क्या रहता है जारी रहता है वहागा भूत काल से इस्टार्ट रहता है लेकिन इस परजिंड की अवस्था में हमारा जो कारे रहता है वो क्या रहता है जारी रहता है चलिए इसका पहचान देखते हैं क्या होता है इस परकार के टेंस में मेन वर्ब मुख्य क्रिया के साथ रहा है रही है रहे है रहा हूं रहे है आदी शब्द आते हैं जैसे वह खेल रहा है वह नाच रहा है तो जो हमारा मेन बर्व है जो कोई एक्सन है उसके साथ रहा है रही है रहे है रहा हो आदी शब्द आते हैं इसमें हेल्पिंग बर्व जैसे एक्जांपल के तोर पर हम देखे वह इसकूल जा रहा है तो जाने के साथ क्या लगा है रह याद करने के साथ याद करना एक कारी है उसके साथ रहे हैं लगाएं मतलब जो हमारा एक्सन होता रहेगा उसके साथ रहा है रही है रहें आधी सम्द लगा रहेगा इसमें helping verb is MR का प्रयोग करते हैं मतलब इसमें 3 helping verb प्रयोग होते हैं तो third person similar subject के साथ इस का प्रयोग करते हैं third person similar subject क्या होते हैं इसके बारे मैंने बताया है third person similar subject में he, see, it, ram एक लोगों का नाम, एक ब्यक्ति का नाम, एक वरस्त का नाम मतलब एक जो हमारा रहेगा एक वचन के साथ each का प्रयोग करते हैं I के साथ aim का और बाकी सभी सब्जेक्ट के साथ R का प्रयोग करते हैं बाकी सभी सब्जेक्ट का मतलब क्या है की we, you, they, these, those राम एंड स्याम दो लोगों का नाम tables, chairs मतलब इन सारी चीजों के साथ हम आरका प्रयोग करते हैं इसको याद कर लेंगे बार-बार मैं नहीं बताऊंगा अफर्मेटू संटेंस का मिन्स होता है साकरात्मकवात इसका क्या फार्मेट होता है सब्जेक्ट बहले राइट करते हैं सब्जेक्ट के अनुसार बर्बका फोर्थ फार्म उसके बाद आपजेक्ट यदि हमारा वही रूल थार्ड परसन सिंगलर सब्जेक्ट रहेगा इच हमारा सब्जेक्ट आई रहेगा तो एम का और बाकी सभी सब्जेक्ट रहेगा तो उसके साथ आरका प्रयोग कर जैसे वह स्कूल जा रहा है। यहां जाने का कारे हो रहा है। उसकी साथ ही लगा है इसलिए हमारा परजेंट continuous हो गया। जाने का काम कौन कर रहा है? हमारा हो गया tut Joshua जिसको he बोलते हैं। श मोद तरह तरह थो c Balg याद करने का कारेivan है यो तछा है उसके साथ लगा है Ah यहाद कर रहा हाँ आप आपको इंगेलिस में क्या बोलते हि यह you aylons learning लर्न का मीन्स होता है याद करना उसका लर्नींग दीस लेसन इस park को और नगेटु फार्मेट में क्या होगा सब्रूltry वैसे रहेगा लगे इस यह नगेटु संटेंस में नगेटू संटेंस में हमारा सब रूल वैसे रहाएगा is within छोता है नयकारातमक वाक्या किवर हम हल्पिंग बर्व के बाद नॉठ प्रयोग कर देंगे लूठ के बाद हम न हाट लगा देंगे बर्व का इस पत्र को मतलब इस लेटर को लड़के कमरे में समाचार पत्र को नहीं पड़ रहे हैं यहां पर लड़के एक से ज़्यादा लोगों की बात हो रही है इसलिए दब वाइज हो जाएगा और हम अभी बताएं हैं कि जब एक से ज़्यादा लोगों की बात होगी तो वहां पर किसका प्रियू करते हैं आर का यह third person and plural subject the boys are not reading रिट का मिन्स होता पढ़ना उसका fourth reading newspaper in the room मतलब कमरे में इंटरोगेट्व शंटेंस इंटरोगेट्व संटेंस का मिन्स होता है प्रस्वाचक वाक्य प्रस्वाचक वाक्य में अधि हमारा अ्टरोगेट्व में हमारा पहला होता है VOW हमारी को अपना जीस की स्टार्टिंग क्या से होती है दुसरा हमारा होता है WH Together कार्य हुति है कि वाखे के बीच में कॉप कहां क्या इससे सभदते हैं तो हमारा संटेंग क्या से स्टार्ट हो रहा है क्या आप ओज्टी स्टार्ट हो mins तो जो भी टेंस रहेगा चाहे कोई भी टेंस हो उसमें जो हमारा helping verb होगा सबसे पहले आप उसी का प्रयोग करेंगे each aim, r तीनो helping verb का प्रयोग होगा लेकिन subject के according मतलब subject के देखते हुए यदि हमारा subject वही rule third person singular subject रहेगा तो each का और i रहेगा तो aim का प्रयोग करेंगे बाकी सभी subject साथ r का प्रयोग करेंगे और यदि इस परकार के वाक्यों में नहीं सब्द आता है तो नहीं सब्द का प्रयोग हमेशा subject के बाद करेंगे लेकिन construction में क्या होता है कि जैसे aim हो गया तो क्या से starting है इसमें subject कौन है आप आपको यू बोलेंगे यू हमारा ये हमारा third person singular subject नहीं है इसलिए r का are you eating an apple क्या होगा विद्द्याले नहीं जा रहा है तो विद्द्याले जाने का काम कौन कर रहा हुआ होआ को बोलते ही ये हमारा third person है इसलिए इस का प्रियुक करेंगे is he not going to school और WH interrogative sentence का मिन्स होता है कि वाकि के बीच में कब कैसे कहा यदि ऐसे सब्द आते हैं तो इनके English में WH लेटर आते हैं इसलिए हम इनको बोलते हैं WH interrogative sentence तो पहले क्या होगा जो interrogative sentence words दिये जाएंगे जो questioning words दिया रहेगा पहले आप उनकी English write करेंगे जैसे WH questioning word को write कर देंगे और सब रूल वैसे ही जे मार according to subject के अनुसार प्रयोग कर देंगे नहीं सब्द रहेगा तो subject बार नाट लगा देंगे बर वका फस्ट फर में ing plus object plus question mark वह इस पत्र को कब लिख रहा है तो यहां पर लिखने का कारव हो रहा है तो question जो हमारा questioning word है प्रस्णवाचक सब्द है कब है कब को बोलते है when लेकिन उसके बाद हमारा subject क्या है वह को को बोलते है he किसका प्रयोग करेंगे each का क्योंकि यह third person है उसके बाद right का राइटिंग हो जाएगा उसके बाद इस पत्र को मतलब इस लेटर को आगे टेंस जो present perfect होगा उसको मारेगे आने वाले वीडियो में आपको बताएंगे